नमस्ते फ्रेंड्स एंड वेलकम टू अनदर सेशन आप क्विक्विक्स रो आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और स्रक्षित होंगे मेरी वीडियो को लाइक करने के लिए चैनल को सब्सकाइब करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवा देखो आपको grade तो भले ही पता होगा कि चलो ठीक है आपकी गाड़ी में recommended है कि 10W40 डालना ऐा 15W40 डालना ऐा 10W30 डालना है कोईसा भी grade डालना है हलांकि इसके बारे मैं मैं अलग से बात करूंगा कि आपकी गाड़ी में कौन सा grade सही रहता है इन grades के मतलब क्या होते हैं कि मतलब आपको काफी लोगों ने समझाए होंगे और वो सही तरीके से आपको बता नहीं पाए हैं कि इनका सही यूज और सही वैलियो और क्या होती है, क्या चीज रहती है। फिर एक वीडियो में और बात करेंगे कि कौन सा इंजन ऑईल बेस्ट रहता है। और यहां मैं आपको बता दूँ कि मैं प्रूफ के साथ में बात करूँगा, कारण सिंपल सा है, काफी लोगों ने आपको experience के अधार पे engine oil बता है, कि भाई हमारा experience है, हमने काफी use किया है, और काफी गाड़ियों में डाला है, ये engine oil बेस्ट रहता है, ऐसा नहीं है सर, हर engine oil क एक अलग quality रहती है, उसकी एक testing agency रहती है, तो आपको पता करना बड़ा असान हो जाएगा, अगर वो basic चीज़ें आप पता कर पाएंगे, आपको समझ में आ जाएंगी, कि ये basic चीज़ें है, मेरे को engine oil के डबबे पर बस खाली ये देखना है, और मुझे पता लग जाएग उसके लिए भी एक अलग से आपको वीडियो दूँगा, सारी चीज़ें करेंगे, पर आज बात कर लेते हैं कि simple तरीके में, basic तरीके में कि कैसे पहचाने कि ये engine oil जो है, वो गाड़ी में, मतलब petrol गाड़ी में use होगा, या diesel गाड़ी में use होगा, इसको सर पहचानने का आपने देखा होगा, काफी डिबों भी लिखा होगा, SN, SM, SJ, SL, ऐसे करके लिखा होगा, जैसे मतलब, let us suppose 10W40 है, तो 10W40 के आगे लिखा होगा, SN, SM, SL, SN+, ऐसे करके लिखा होगा, या फिर CF, CJ, तो CK, इस तरह से number होते हैं, तो आपको ये याद रखना है, सर जो भी petrol गाड जो काम करती हैं, वो करती हैं, स्पार्क बेसिस पे, मतलब, वहाँ पे स्पार्क प्लग लगा होता है, और स्पार्क प्लग के अधार पे ही petrol इंजन काम करते हैं, और जो डीजल इंजन होते हैं, वो काम करते हैं, आपके compression के अधार पे, तो काफी लोगों को ये पता नहीं ह दिखकत है और डीजल गाड़ी का इंजन उइल अगर पेट्रोल गाड़ी में डाल देते हैं तब भी दिखकत है सर सिंपल तरीका पता करने का ये है जो भी गाड़ी पेट्रोल कार होगी उसमें जो इंजन उइल डालेगा उसका जो रेकमेंड़ इंजन उइल है उसके आगे रेटिंग होगी वो होगी S से स्टार्ट होगी मतलब S, N, S, M, S, J, S, L जिसके आगे भी लिखा होगा वो आपकी पेट्रोल गाड़ी का इंजन ओईल होगा S से मेरा मतलब है स्पार्क तो स्पार्क वाली जो गाड़ियां होगी उनमें S, N, S, L, S, M, S, J ये इंजन ओईल यूज होंगे और उसमें दो कैटागरी एक ऐसी है S, F और S, G ये औपसिलिट हो चुकी है मतलब ये खतम हो चुकी है हलांकि कुछ जो मोटर साइकल इंजन ओईल है वो इन कैटागरी को अभी भी यूज़ करते है पर अभी जो लेटस्ट है according to API वो है S, N+, तो ये जो कैटागीरी है वो यूज होती है मतलब अभी तक जो टॉप टेस्टेड जो इंजन ओईल है स्पार्क गाडी में और जो डीजल गाडियों होंगे डीजल गाडियों के जो इंजन ओईल होंगे और वो शुरू होंगे C से मालो की 10W40 है तो 10W40 के अगर लिखा है कि 10W40, CK4, CJ4, CH4, CI4 या फिर CI, CJ, CK इस तरह से लिखा है C से अगर स्टार्ट है वो वो जो इंजन ओईल बना है वो आपकी डीजल गाड़ी के लिए बना है वो आपकी डीजल गाड़ी के लिए अच्छा अभी एक और लफडा है यहाँ पर मैं आपको बता दू कुछ लोग जो बोलते हैं कि सर मैं भी अलागी आपको कई वार बोलता हूँ कि सरी ये डीजल भले इस पे लिखा है यह पेट्रोल में भी यूज हो जाएगा तो वो मैं किस बेस पे बोलता हूँ कुछ जो इंजन ओइल होते हैं वो दोनों गाड़ियों के लिए रिकमेंड़ रहते हैं और वो दोनों जो पेरामीटर्स हैं उनके अधार पे उनको ना पा जाता है तोला जाता है वो दोनों गाड़ियों में जो यूज होने वाले इंजन ओइल होंगे उनके आगे में SN, Oblick, CF ऐसे करके लिखा होगा तो आपको कन्फ्यूज नहीं होना है अगर आपकी पेट्रोल गाड़ी है तो वहाँ पे S होना बहुत जरूरी है मतलब 10W40, 15W40 आगे SN, SMSJ वहाँ ये लिखा होना बहुत जरूरी है उसके आगे क्या लिखा है, क्या नहीं लिखा है कोई टेंसन नहीं है भले C लिखा हो, नहीं लिखा हो, कोई चक्र नहीं S लिखा होना बहुत जरूरी है और अगर आपकी डीजल गाड़ी है तो वहाँ पे C लिखा होना बहुत जरूरी है भले उसके आगे कुछ लिखा हो एससे नॉबलिक ये, वो लिखा हो चाहिए, नहीं लिखा हो कोई टेंसन नहीं है C होना बहुत जरूरी है, मतलब वो आपकी डीजल गाड़ी के लिए बना है दोनों लिखे हैं, मतलब आप डाल सकते हैं बले पेटरोल हो, बले डीजल हो आप दोनों गाड़ी हो में डाल सकते हैं तो ये चोटी सी वीडियो बनाई थी मना आपके लिए बाकी भी डाउट्स क्लियर करेंगे दीरे दीरे अच्छी अच्छी वीडियोस में तो आशा करता हूँ, छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं एक अच्छी वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत